नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि razel tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, razel tablet को कैसे लेना चाहिए और razel tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि razel tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। रेजेल एक ब्रांड नेम है। razel tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रोसुवेस्टेटिन होता है। razel tablet 5 mg, 10 mg, 20 mg और 40 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। razel tablet का उपयोग शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है। razel tablet शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करती है और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाती है। बैड कोलेस्ट्रॉल को एलडीएल या लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को एचडीएल या हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। इसके अलावा razel tablet ट्राइग्लिसराइड्स के लेवल को भी कम करती है। ट्राइग्लिसराइड्स फैट की ही एक टाइप है जो ब्लड में पाई जाती है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे धीरे कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है, जिसकी वजह से नसों में ब्लड का सर्कुलेशन कम होने लगता है। ब्लड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। यदि आप अपने शरीर के कोलेस्ट्रॉल के लेवल को अच्छी तरह से कम करना चाहते हैं तो आपको razel tablet को लेने के साथ साथ कम कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट लेनी चाहिए और घी व ज्यादा तेल से बने भोजन को खाने से बचना चाहिए। इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में razel tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन 2% से भी कम व्यक्तियों में razel tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, बदहजमी होना, शरीर में कमजोरी व थकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज होना और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। razel tablet की वजह से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है। कुछ व्यक्तियों में razel tablet की वजह से लिवर डैमेज भी हो सकता है। इसके अलावा razel tablet की वजह से शरीर की मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द और कमर में दर्द आदि साइड इफेक्ट्स भी razel tablet की वजह से हो सकते हैं। अगर आपको razel tablet को लेने के बाद शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में बहुत तेज दर्द होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं। रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वजह से मांसपेशियों से मायोग्लोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है, जो ब्लड में मिल जाता है, जिसकी वजह से किडनी भी डैमेज हो सकती है। वैसे रैब्डोमायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में razel tablet की वजह से रैब्डोमायोलिसिस भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि razel tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। razel tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में रेजल 5 mg से लेकर Razel 10 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज्यादा होने पर डॉक्टर 4 सप्ताह बाद razel tablet की डोज को बढ़ाकर रेजल 20 mg से लेकर रेजल 40 mg tablet को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। razel tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको razel tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि razel tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई बीमारी होने पर razel tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए razel tablet का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद।